हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। बीते छह महीने से Israel और हमास वॉर में है और इसके कारण चाहे लोग Israel के हो चाहे पैलेस्टीन के हो, जो कॉमन सिविलियंस है उनको काफ़ी सफ़र करना पड़ रहा है, क्योंकि Israel और पैलेस्टीन दोनों एक नेबरिंग देश है, जिसके कारण पैलेस्टीन से बहुत सारे लोग Israel आके काम करते थे। क्योंकि Israel और हमास के बीच में वॉर शुरू होता है, इसलिए गवर्नमेंट ऑफ Israel ने पैलेस्टीनियंस का वर्क परमिट को कैंसिल कर दिया। अब जैसे ही इन लोगों का वर्क परमिट को कैंसिल करता है, वैसे ही Israel को वर्कर्स कह ले या लेबरर्स कह ले उसकी आवश्यकता पड़ती है। तो वैसे ही Israel फिर कॉन्टैक्ट करता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से और मल्टीपल राउंड्स ऑफ कॉन्वर्सेशन के बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और गवर्नमेंट ऑफ Israel ये फैसला करते हैं कि भारत से लगभग एक लाख से अधिक लोगों को Israel भेजा जाएगा। अब ये चीज़ सुन के काफ़ी अट्रैक्टिव लग सकता है कि भारतीय लोग Israel के डेवलपमेंट में पार्टिसिपेट करेंगे और भारत और Israel का रिलेशन और भी मजबूत होगा। एक जो सबसे बड़ा कंसर्निंग चीज़ है वो ये है कि Israel अभी भी वॉर लाइक सिचुएशन में है और क्या ये जायज़ है कि भारत से लोगों को उठा के एक वॉर जोन में जाके पटक दिया जाए सिर्फ एम्प्लॉयमेंट के नाम पे? इसमें से अगर एक आदमी का भी जान जाता है तो क्या इसके लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया रिस्पॉन्सिबल नहीं होंगे? इस चीज को मीडिया में कुछ इस तरीके से दिखाया जा रहा है जैसे कि भारत एक बहुत ही अनोखा काम करने जा रहा है Israel के लिए और इससे दोनों देशों के बीच में जो रिलेशन है वो काफी अच्छे होंगे। इस वीडियो में हम कुछ एग्जाम्पल्स की मदद से हम उन सब पॉइंट्स के बारे में बात करेंगे जो पॉइंट्स कहीं ना कहीं हमसे या तो छूट रहा है या तो हमें बताया नहीं जा रहा है। आप अपने विचार कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं, लेकिन शब्दों की मर्यादा के साथ। और अगर आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे बता सकते हैं। सबसे पहले हम कुछ रियलिटी चेक करते हैं। बीते एक महीने से हम ये कह सकते हैं कि लगभग हर सप्ताह हमें ये न्यूज़ मिलता है कि भारत के कुछ स्टूडेंट थे जिनको कि यूएस में जिनका मर्डर कर दिया गया। अब यूएस में चाहे गन कल्चर हो या यूएस में कोई और भी कल्चर हो, लेकिन अगर वहां पे भारतीय सेफ एंड सिक्योर फील नहीं करते हैं तो ये कहीं ना कहीं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का रिस्पॉन्सिबिलिटी बनता है कि वो बहुत ही एग्रेसिव तरीके से यूएस को काउंटर करे और उनका जो अकाउंटेबिलिटी है वो उनको याद दिलाए। यही काम अगर यूएस के एक सिटीजन को भारत में अगर कुछ हो जाए तो इतना ज्यादा मीडिया में उसके बारे में चीजों को हाईलाइट किया जाएगा जैसे कि भारत एक बहुत ही अनसेफ देश है। इसमें कहीं से कोई दो राय नहीं है कि दुनिया में कोई भी देश ऐसा नहीं है जहां पे क्राइम नहीं है, लेकिन बैक टू बैक बीते एक महीना में अगर ग्यारह भारतीय मारे जाते हैं, अननेचुरल डेथ होता है, तो इसमें कहीं से कोई दो राय नहीं कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है और कहीं ना कहीं यूएस के जो डिप्लोमेट्स है, जो ब्यूरोक्रेट्स भारत में हैं, उनको समन किया जाए और काफी एग्रेसिव तरीके से उनको उनसे जवाब मांगा जाए। नॉर्मली हमें क्या बताया जाता है कि दुनिया का कोई भी काम छोटा या बड़ा नहीं होता है। अब ये चीज़ सुनने में तो काफ़ी अच्छा लगता है, लेकिन कहीं ना कहीं जो काम आप करते हैं सोसाइटी में जो इज्जत होता है वो उसी चीज़ से आता है। अब इन सब भारतीय अगर Israel पहुंचेंगे तो क्या लगता है कि इनके साथ कैसा ट्रीटमेंट किया जाएगा? बहुत सारे भारतीय मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज में रहते हैं और अगर आप यूट्यूब पे जाते हैं और अगर आप उनका लिविंग कंडीशन देखते हैं तो शायद हम कह सकते हैं कि वो हेल लाइक सिचुएशन में रहते हैं, जहाँ पे उनका जो एक बेसिक ह्यूमन राइट्स होता है उसको उसको भी कहीं ना कहीं दबाया जाता है, कुचला जाता है। उसके बाद बहुत बड़ी जो जिम्मेदारी बनती है वो हमारी भी बनती है, क्योंकि आज भी भारतीय लोग चाहे वो किसी भी रिलीजन के हो या किसी भी कास्ट के हो, उनको आज भी उनका ब्रेन वॉश करना काफ़ी आसान है रिलीजन के नाम पे, और जो असल मुद्दा होता है उसके बारे में हम बात नहीं करते हैं। ये द इंडियन एक्सप्रेस का लेटेस्ट आर्टिकल है जहां पे ये बताया जा रहा है कि अप्रैल और मई के बीच में लगभग 6000 या इससे भी अधिक वर्कर्स को भारत से Israel भेजा जाएगा। अब अगर किसी भी देश के लोग इस सिचुएशन में जाके अगर काम करना चाहते हैं तो ये बता रहा है कि वो जिस देश से जा रहे हैं उस देश में एम्प्लॉयमेंट की सख्त कमी है और कहीं ना कहीं उस देश का जो गवर्नमेंट है वो भी रिस्पॉन्सिबल है अनएम्प्लॉयमेंट के लिए। नॉर्मली क्या होता है कि अगर किसी भी देश के कैपिटल में या वैसे एरिया में अटैक होता है जो एरिया एक टूरिस्ट स्पॉट होता है, तो अलग-अलग देश एडवाइजरी जारी करते हैं और अपने लोगों से ये रिक्वेस्ट करते हैं कि आप उस एरिया में ना जाएं और अपने फैमिली मेंबर्स के साथ कॉन्टैक्ट बना के रखें, और इन केस अगर आप कॉन्टैक्ट नहीं बना सकते हैं तो आप उस देश में जो आपके देश का एम्बेसी है उससे आप कॉन्टैक्ट करें। अब चाहे वो लोग पैलेस्टीन के हो या स्पेसिफिकली आपका वेस्ट बैंक के हो या गाजा के हो या आपके Israel के लोग हों, इनके बीच में जो कॉमन सिविलियंस होता है उनके बीच में रिलेशंस फेयरली अच्छे ही होते हैं। और क्योंकि दोनों देश एक पड़ोसी मुल्क हो जाता है इसलिए Israel के लिए भी काफ़ी आसान होता है कि वो बगल से ही वर्कर्स कह लें या लेबरर्स कह लें या वर्क फोर्स को वो हायर कर लेते हैं। और बहुत हद तक जो खाने पीने का सामान है वो Israel में gaza से या वेस्ट बैंक से ही जाता है। क्योंकि दोनों देशों के बीच में रिलेशन खराब हो गए तो इसलिए under suspicion government of Israel ने क्या किया कि सभी पैलेस्टीनियंस का जो भी एम्प्लॉयड थे Israel में उनका वर्क परमिट को कैंसिल कर दिया। अब क्योंकि वर्क परमिट को कैंसिल कर दिया इसलिए अब ये लोग जाके वहां पे काम नहीं कर पाएंगे। एज अ रिजल्ट बहुत बड़ा क्राइसिस हो गया है वर्कर्स का। तो क्योंकि भारत एक बहुत ही बड़ा देश है, यहाँ पे आबादी भी अच्छी खासी है या कह ले कि दुनिया के सबसे अधिक आबादी भारत में ही रहते हैं, तो एज अ रिजल्ट ये होता है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और गवर्नमेंट ऑफ Israel दोनों मिलकर ये फैसला करते हैं कि आप हमें लेबर सप्लाई करें और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इस चीज़ पे अग्री भी कर जाते हैं। और ये जो नेगोशिएशन या बातचीत है ये गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट नेगोशिएशन या अग्रीमेंट चल रहा है। कहने का मतलब है कि इस चीज़ को काफ़ी हाई प्रायोरिटी पर रखा गया है ताकि जो भारत से लोग हों उनको जल्द से जल्द Israel पहुंचाया जाए। बहुत सारे construction प्रोजेक्ट Israel में चल रहे थे जो कि ऑल ऑफ सडन हॉल्ट पे चला गया है। तो किसी भी construction साइट में काम करने के लिए आपको लेबर की आवश्यकता होती है, इनफैक्ट आपको बहुत सारे लेबर्स की आवश्यकता होती है। तो इसी बीच अलग-अलग सेक्टर्स में भारतीय लोगों को प्लेस किया जाएगा और जिस हिसाब से भारतीयों को Israel भेजा जा रहा है ये इजरायलीज के हिसाब से काफ़ी स्लो पेस है। इसलिए भी जो Israel के जो कॉन्ट्रैक्टर्स एसोसिएशन है उनका ये कहना है कि कहीं ना कहीं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और गवर्नमेंट ऑफ Israel के बीच में जिस स्पीड से काम होना चाहिए उस स्पीड से काम नहीं हो रहा। तो ये ईगरनेस बता रहा है कि कितना ज़्यादा Israel में लेबर्स का शॉर्टेज है और कितना वो जल्द से जल्द ये चाहते हैं कि भारत से लोग वहां पे पहुंचे। हालांकि भारत के अलावा कुछ लोग चाइना से भी जा रहे हैं, कुछ लोग श्रीलंका से भी जा रहे हैं, लेकिन टू बी वेरी ऑनेस्ट हमें सिर्फ फर्क पड़ना चाहिए कि भारत से लोग एक वॉर लाइक सिचुएशन में या तो एक वॉर जोन में क्यों जा रहे हैं। अगर कोई भी लोग अपना देश छोड़ के किसी और देश में काम करने के लिए जा रहा है और उसे ये पता है कि उस देश में वॉर चल रहा है, तो कहीं ना कहीं एक चीज़ जो सामने वाले देश के द्वारा ऑफर किया जा रहा है वो है कुछ हाई सैलरी। ऐसा ही कुछ देखा जा रहा है इस केस में भी, जो कि लगभग सैलरी जो भारतीय लोगों को मिलने वाला है वो कुछ एक से डेढ़ लाख के बीच में मिलने वाला है। इसी बीच कुछ ऐसे भी रिपोर्ट्स आए हैं कि बहुत सारे जो फ्रॉड एजेंट्स थे वो इन मासूम लोगों का पैसे लेके इनको जॉब प्रॉमिस किया गया था, जो कि इनको जॉब भी नहीं मिला और जो इनके पास पैसे थे वो भी चला गया। मैं इससे संबंधित पाँच छह आर्टिकल्स को पढ़ा हूं, लेकिन मुझे एग्जैक्टली कहीं पे भी ये नहीं मालूम पड़ रहा है कि government of India government of Israel के बीच में एग्जैक्टली क्या अग्रीमेंट्स हुए हैं और अगर एक भी लोग यहाँ पे मारे जाते हैं हमास के द्वारा या किसी और ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा Israel में, तो कौन रिस्पॉन्सिबल होगा? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया रिस्पॉन्सिबल होगा या गवर्नमेंट ऑफ Israel रिस्पॉन्सिबल होगा? और अगर वो रिस्पॉन्सिबल होंगे तो उसका भरपाई किस तरीके से होगा? कहीं ना कहीं ये सब न्यूज़ काफ़ी डिस्टर्बिंग होता है, जो हमें याद दिलाता है कि एवरीथिंग इज नॉट वेल. और कहीं ना कहीं जिस तरीके से भारत में स्किल डेवलपमेंट या अप स्किलिंग का ज़रूरत है वो सब बहुत ही बड़े पैमाने पे मिसिंग है और कहीं ना कहीं जो कॉमन सिविलियंस है भारत के वो भी रिस्पॉन्सिबल हैं कि वो अपना रिप्रेजेंटेटिव अच्छे से नहीं चुनते हैं। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.